हलो फ्रेंड स्वाथ करता हूं आपक अपने चनल टेक राजपूत पे और दोस्तों आज की स्यूडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपको ना पता हो तो इंस्ट्टा जंप लों जो ऐ व DID कार्ड और आपको ये ना पता हो कि उसका जब लोण मिलता है तो उसका एक separate credit card का एक number बनता है ठीक है और और वह number कैसे fascinating करते हैं सबसे बड़ी कहानी यही पूरे internet पे हखका है कि नंबर कैसे ं लेकिन मैं किन ट्रेड लेंने मैं ट्रेकस उन्हें में लेकिन इसको एक लिशा निम नमिंग उसके करना 1 चत्रेड है के साफिच करना थो जब भी आपने लिए हो जितने 10 इयर कर लोन लिया उसमें एड करना हो जैसे आज आज आपने लोन लिया छे महीने का तो सेप्टेंबर महीना चल रहा है 2020 का तो इसमें छे महीने एड कर दो आप जो भी महीना आता है वो उसमें काड का एक्सपाइर डेट होता था तो यह कैलकुलेशन भी लोगों के लिए मिस्किल है और चोकि लोगों को पता नहीं है तो वो दिखता थे थोड़ा सा तो आज जो मैं लाया हूं प्रोसेस उसमें क्या करना है और आपको जाना है क्रेइट काड बिल पैमेंट के वाले ओप देंग रहा है काड नमर आप यहां पर सही सही डालो कंफर्म का नीचे बटन है वह इनेबल हो जाएगा जैसे देखो मैं कुछ भी डालता हूं दो तीन चार पांच सब्सक्राइब करना है वह मैंने एक वीडियो में बताया हुआ है उस वीडियो का मैं लिंक आपको ऊपर हुआ देने वाला हुँ वीडियो पर जाना आप उसमें मैंने बताया कि कैसे आप अपना सीबलんです में दिखाई देता हु ना तो पैसा बजातके आप्रिकेसं में यूज़कर आपना सीबल्स को फेच करने के लिए उसके अंदर आपको जाना है ठेक है उसके अंदर आपको जाना है सीबिल credit score वाले टैब के अंदर और यहां से आपको चार credit वियुर हैं जो इंडिया में लोग stray बाझते हैं जैसा कि आप दिख cultura है सीबिल है, high mark है, experience है अपको छिर्फ एक्स्प sìडियन वाले पे ही जाना है क्योंकि यही आपका card number show करता है, बाकि सब उसको hide करकर रखते हैं, जिर्फ last के four digits show करते हैं, यह लोग काफी question आता है, जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूं, कि यार मेरा हो क्यों नहीं रहा, क्योंकि आपने experience वाले tab में नहीं गया हो, आप किसी भी tab में जाकर आप download कर रहे experience वाले tab में जाओ, क्योंकि experience ही उसको सिर्फ expose कर रहा है, जो कि मुझे लगता है कुछ दूनों में बंदी कर देगा वो, तो experience वाले tab में जाओ, और यहां detailed report में click करो, और यहां से अपने card number को निकालो, ठीक है, आपको card का last four digit तो पता ही होगा, क्योंकि जब भी आप Instagram लोन आपको तो मैंने एक वीडियो बनाया है, उसका पूल लिंक कि यहां दूँगा, आप वहां जाकर उसको अच्छे से देख लो, create card number निकाल लो, यहां कर पेश्ट कर दो, confirm बटन दबा दो, और उसके वाद UPI से payment कर दो, आज ही मैंने सुबह सुबह payment किया है, बिल्कुल successful हो HDFC का message आया, मैंने खा, हाँ भाई, सही बात है, अब मैं इस पर वीडियो बना सकता हूँ, ठीक है दोस्तो, तो मुझे लगता है, जादा कुछ है नहीं इसमें बताने के लिए, बिल्कुल simple सा process है, एक बार आप बना लोगे, एक बार इसको आप अगर payment कर लोगे, तो फिर सबसे पहले, जो मेरा उपर दिख रहा है, मास्टर कार्ड यह मैंने इसमें 100 रुपे की है, और इसका है, HDFC वालों को कुछ message कुछ इस तरीके का आता है, वो भी दिखाता हूँ आपको, वह नहीं पता चलिए, आप payment करना हर सो चो यार message तो आया नहीं, तो यह देखो, अभ तो आप बोलो कि 100 रुपे क्यों पर बेंड क्या है, मैंने 100 रुपे मैंने 100 रुपे मैंने बस टेस्टिंग गए लेकिया, वैसे तो मेरी 2-3 रुपे जाती है, ठीक है दोस्तों, तो मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा, अगर आपको कोई doubt हो तो comment में तो पू download करना है, और उसका password है आपका date of birth, ddmm yyyy के format में जो कि वहाँ पर लिखा हुआ है, मैं especially नहीं बता रहुआ हूँ, वहाँ पर लिखा हुआ है, अगर आप देहान से देखोगे तो लिखा हुआ हुआ है, उसको डाल के आप खोल लेना, वहाँ पर आपके सारा card detail होगा, सिर क्रेइट कार्ड बिल पर जाना, और यहां पर mastercard वाला जो option है, उस पर click करना, और देखो सबसुपर mastercard लिखा रहा है, यहां क्रेइट कार्ड नंबर पर paste करना, और यहां पर confirm button दबाद देना, और उसके बाद आपको पता ही है, कि सारा आपको UPI के payment, जैसे भी आप payment करते ह जाएगा, ठीक है दोस्तों मैं क्यों नहीं paste करा, क्योंकि वो नंबर सो हो जागा, मेरा फिर मजे उसको हाइट करना पड़ेगा, ठीक है तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई doubt हो, यह सबसे आसान प्रोसेस है, अभी तक जितने भी मैंने वीडियो बनाए है, और मेरे वी आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक दिस वीडियो और सब्सक्राब तो मैं चनल, थैंक यू वरी मच